नमस्कार शिक्षक साथियों, आपका एक बार फिर से स्वागत है मेरे YouTube channel ISHANK EDUCATION में। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि ई shiksha Kosh एप्लीकेशन पर प्रधानाध्यापक या शिक्षक अपना password kaise badle सकते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ई shiksha Kosh से संबंधित सभी जानकारी जैसे कि सीएल आवेदन कैसे करना है, सीएल एक्सेप्ट कैसे करना है या एप्लीकेशन की सहायता से स्टूडेंट्स की अटेंडेंस कैसे बनानी है इत्यादि की जानकारी हम देते रहेंगे। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। साथियों, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ई shiksha Kosh का जो एप्लीकेशन है वो मैंने खोल कर के रखा हुआ है। आप ये, ये जो काम है आप एप्लीकेशन की सहायता से भी कर सकते हैं या जो ब्राउज़र पे जो लिंक मिला हुआ है ब्राउज़र की सहायता से आप उस लिंक के माध्यम से भी काम कर सकते हैं। अब साथियों, आप देख सकते हैं कि गूगल के प्ले स्टोर से मैंने यहाँ पर ई shiksha Kosh का एप्लीकेशन, अ, इंस्टॉल करके रखा हुआ हूँ कि ओपन किए हैं। और सबसे पहले साथी आप देख सकते हैं कि school teacher official T E I T E इस तरह का ऑप्शन बना हुआ है। तो सबसे पहले हमको क्या करना है कि इसको, इसको स्कूल वाले जगह पे हमको रखना है, क्योंकि अभी जो यूज़र आईडी और password जो मिला है वो केवल स्कूल को मिला हुआ है। ब-, जो स्कूल के जो प्रभारी है या एचएम है, हेडमास्टर है, उनको मिला हुआ है। तो सबसे पहले हमको क्या करना है कि इस स्कूल वाले जगह पे ये कलर को रखना है। और फिर क्या करना है, जो यूज़र आईडी है, ये जो यूज़र आईडी वाला जगह है उस पर क्या करना है कि स्कूल का डैश कोड हमको डाल देना है। और इस वाले सेक्शन में, इस वाले सेक्शन में password वाले सेक्शन में वो चीज़ हमको डालना है जो कि विभाग के द्वारा हमको password के रूप में प्राप्त हुआ है। तो हम यहाँ पर अपने यू-, स्कूल का यू डैश कोड डाल, डाल रहा हूँ। और साथियों, आप देख सकते हैं कि यूज़र आईडी डालने के बाद password वाले जगह पे वही चीज़ डालना है जो कि आपको, अ, विद्यालय के, अ, एचएम को प्राप्त हुआ है विभाग के द्वारा एक password। तो यहाँ पर आपको password डाल देना है। और साथियों, आप देख सकते हैं कि ये जो लॉगिन का ऑप्शन है, इस लॉगिन वाले ऑप्शन पे हमको क्या करना है, क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप साथ, साथियों आप देख सकते हैं कि, ए, जो स्कूल का नाम है वो यहाँ पे, ए, लिखा हुआ आ रहा है, आपका यू डैश कोड लिखा हुआ आ रहा है। तो साथियों, आप यहाँ पर सबसे पहले हमको password बदल देना है, क्योंकि, अ, जो विभाग के द्वारा जो मिला हुआ है सेम password मिला है सभी विद्यालय के लिए। तो हमको अपने विद्यालय का अपना यूज़र आईडी का अलग से एक password बनाना है। तो password बनाने के लिए क्या करना है कि ये जो होम वाले सेक्शन है, ये ऊपर में होम वाला सेक्शन है, उसके बगल में जस्ट तीन लाइन बना हुआ है। साथ ही आप देख सकते हैं यहाँ पे तीन लाइन बना हुआ है इस कोना में। तो हमको इस तीन लाइन पे क्लिक करना है। अब साथियों आप देख सकते हैं जो तीसरा वाला विकल्प जो है, ऑप्शन जो है, वो यहाँ पर दिया हुआ है चेंज password. चेंज password पर हमको क्लिक करना है। चेंज password पर जो ही क्लिक करेंगे तो सबसे पहला वाला जो कॉलम है उसमें मांग रहा है ओल्ड password. ओल्ड password में हमको साथ ही वही देना है, अभी विभाग के द्वारा हमको एक password जारी किया गया है, वो ओल्ड password में यहाँ पर हम डाल देंगे। और न्यू password में और कंफर्म न्यू password में हमको वही password देना है जो कि हमको नया रखना है। तो यहाँ पर हम साथ ही क्या करेंगे कि जो ओल्ड password है, ओल्ड password में यहाँ पर मैं ओल्ड password डाल रहा हूँ। और फिर क्या करना है कि न्यू password में वही चीज़ डालना है जो कि आपको रखना है, और कंफर्म password में वही है, वही चीज़ रखना है जो कि आपने यहाँ पर इस वाले में अभी दिया है, वही इस कंफर्म वाले में हमको डाल लेना है। और ये डालने के बाद हमको क्या करना है कि जो ये जो सबमिट का जो ऑप्शन है इस पर हमको क्लिक कर देना है। अब साथियों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लिखा हुआ आ गया है कि password चेंज सक्सेसफुली। तो साथियों आप इसी तरह से अपना password बदल लेंगे।